शुक्रवार की शाम थी। बर्मिंघम के अंतर्राष्ट्रीय नृत्य के समाप्त होने में अभी दस मिनट थे, किंतु वो चिंतित था कि समय पर सिम्फनी हॉल के बियर बार में पहुंच पाएगा कि नहीं, जहां उसके मित्र उसका इंतज़ार कर रहे थे। डांस शो के पश्चात उसे कम से कम पंद्रह मिनट तो चाहिए कपड़े बदलने तथा मेकअप साफ करने के लिए। उसने सोच लिया था चाहे कितना भी समय लगे वो मेकअप साफ करके ही जाएगा, पिछली बार की तरह नहीं। यह सोच के वो खुद ही मुस्कुरा उठा। ऐश एक सरल, सुशील और मेहनती नौजवान है। माँ बाप का दिया नाम तो आशीष है, किंतु अंग्रेज़ों की सहूलियत के लिए अपना नाम ऐश कर लिया है। वो एक सफल नृत्यकार भी है। सदा अपने सरल व्यवहार से सभी को प्रभावित कर लेता है। उसकी उम्र छब्बीस सत्ताईस की होगी। अक्सर सुना भी है कि कलाकार भावुक तथा संवेदनशील होते हैं। वो भी कुछ ऐसा ही है। तभी तो उसने प्रेमबद्ध होकर एक मुस्लिम लड़की से विवाह कर लिया था। कपड़े बदलकर वो निकलने ही वाला था कि उसके मोबाइल की घंटी बजी। हाय ऐश, भूलना मत, पूरे दस बजे बियर बार में पहुंच जाना, तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। सरप्राइज का नाम सुनकर ऐश की टांगें कांपने लगी। मन ही मन में भगवान से प्रार्थना करने लगा कि हे भगवान, इस बार पिछले छह महीने पहले जैसा सरप्राइज ना हो। उसकी आंखों के सामने वही पुराना दृश्य घूमने लगा जब इन्हीं दिनों तीनों दोस्तों कर्ण, टॉमस और जस्सी ने उसे क्लबिंग के चक्कर में अविस्मरणीय अचंभे में डाल दिया था, जो अभी तक नहीं भूल पाया। उस दिन जैसे ही वे पब बियर बार में खाना ऑर्डर करने वाले थे, कर्ण ने प्रस्ताव रखते हुए कहा, चलो आज क्लबिंग करते हैं। क्लबिंग का मतलब यूके में जवान लड़के लड़कियां एक क्लब से दूसरे, दूसरे से तीसरे, यह सिलसिला पूरी रात चलता है, जिसे क्लब क्रॉलिंग भी कहते हैं। यार क्लबिंग में तो बहुत देर हो जाएगी, ऐश ने चिंतित स्वर में कहा। तू भी ना सिस्सी की तरह बात करता है, जस्सी ने मजाक में कहा। भूल गया, आज हमारी पत्नियों की भी गर्ल्स नाइट आउट है। वे तो खाने के पश्चात फैंटम ऑफ द ओपेरा देख रही होंगी, थॉमस ने बताया। हमें भी कभी क्लब की जगह थिएटर जाना चाहिए, ऐश ने सुझाव देते हुए कहा। कर्ण उन्हें क्लब फॉग में माथा टिकवाने ले गया। फॉग एक अप मार्केट क्लब है। तीनों जानते थे कि जब कर्ण उनके साथ है तो चिंता की कोई बात नहीं। कर्ण अमीर माँ बाप का इकलौता बिगड़ा नवाब है। छह फुट लंबा हट्टा कट्टा नौजवान। उसके शरीर पर कायदे से पहनी वेशभूषा, उस पर डिजाइनर अरमानी की जैकेट, दर्पण जैसे चमकते जूते, टॉप मॉडल की बीएमडब्ल्यू है।
उसके रंग ढंग से, उसकी बोल चाल से, उसके माँ बाप की अमीरी की झलक साफ दिखाई देती है। यूं कहिए कर्ण पूर्व पश्चिम सभ्यता का इन्फ्यूजन है। ऐश एक परंपरावादी हिंदू गुजराती परिवार से है। कई वर्ष पहले उसके माता पिता अफ्रीका से आकर यूके में बस गए थे। वो लड़कियों जैसा नाजुक और शांत स्वभाव का है। जसविंदर ने भी अंग्रेज़ों की सहूलियत के लिए अपना नाम जस्सी कर लिया है। वो वर्किंग क्लास परिवार से है। उसके माता पिता बहुत पढ़े लिखे तो नहीं, पर बहुत मेहनती हैं। टॉमस एक मध्यवर्गीय रूढ़िवादी अंग्रेजी परिवार से है। उन्हें अपनी संस्कृति और मान्यताओं पर गर्व है। पिता चर्च के मान्य हैं। इन चारों की दोस्ती नर्सरी स्कूल से चली आ रही है। नौकरी के अतिरिक्त वे एक दूसरे के बिना कुछ नहीं करते। उनका बस चलता तो एक ही लड़की से सभी शादी कर लेते। पब में टॉमस, जस्सी और ऐश ने तो आधा आधा पॉइंट बियर पी ली और कर्ण, जो स्वयं को सबसे अलग समझता था, उसने एक ग्लास रेड वाइन ली। डांस में मस्त जस्सी तो एक अफ्रीकन महिला जो करीब उससे 20 वर्ष बड़ी और 20 किलोग्राम भारी थी, उसके संग चुस्कियां लेने लगा। जस्सी को उस महिला से मसखरियां करते हुए एक घंटा बीत चुका था। बाकी तीनों बोर होने लगे तो ऐश बोला, चलो कहीं और चलते हैं। रंगीले जस्सी ने सुना अनसुना कर दिया। डांस फ्लोर पर बड़ा शोर हो रहा था। इतने में अफ्रीकन महिला जस्सी की कमर में हाथ डाले उसे बाहर ले गई और जस्सी के गले में हाथ डाले बोली, babe, would you like to come to my place tonight love? इतना सुनते ही जस्सी के होश हवास गुम हो गए। वो हवा की गति से भागा भागा भीतर पहुंचते ही बोला, बात क्या है, इतना घबराया क्यों है? कुछ नहीं, कुछ नहीं, बाहर चलकर बतलाता हूँ, भगवान के वास्ते निकलो यहाँ से। जस्सी ने घबराते हुए कहा। कहाँ चलना है? टॉमस ने पूछा। कहीं भी, बस निकलो यहाँ से। जस्सी एक लापरवाह हिप्पी टाइप का लड़का था। घिसी पिटी जीन्स, कानों में बालियां, नाक में नथनी, लंबे लंबे बाल उसकी पहचान थी। बिल्कुल नारियल की भांति, बाहर से ब्राउन और भीतर से सफ़ेद। वो एक सफल चित्रकार होने के साथ साथ सफल संगीतकार भी था, पर था डरपोक कबूतर। सब हैरान थे, ऐसा क्या हो गया। चारों दोस्त दूसरे मंदिर यानी पब में माथा टेकने चल पड़े।
ऑल नाइट लॉन्ग क्लब। वहाँ सब एक एक बियर लेकर बैठ गए। टॉमस और कर्ण डांस में लीन हो गए। जस्सी की अभी तक हवाइयाँ उड़ी थीं। टॉमस मिस्टर कंफ्यूज्ड अपने में ही मस्त सदा ही औरतों का अभिनय कर करके सबको हंसाता रहा। इसलिए वो अपनी टोली में बहुत लोकप्रिय था। बोला, यह बहुत शोर है, चलो कहीं और चलते हैं। कहाँ? कौन सा ऐसा क्लब है जो हमने नहीं देखा? जस्सी ने पूछा। गे क्लब। गे क्लब का नाम सुनते ही सबके कान खड़े हो गए। क्यों नहीं, तजुर्बे के लिए ही सही? टॉमस ने मुस्कुराते हुए कहा। तजुर्बा ही सही, there is always a first time, हर्ज ही क्या है? इतना सुनते ही तीनों के हंसी के फव्वारे छूट पड़े। ऐश थका सा था, वो नाट्य प्रदर्शन करके आ रहा था। गे क्लब पहुंचते ही चारों हक्के बक्के रह गए। पुरुष पूरे मेकअप के साथ महिलाओं के भेष में घूम रहे थे। उनके हाव भाव और व्यवहार से स्त्री पुरुष के भेद का अनुमान लगाना बहुत कठिन था। वहाँ पर अंग्रेजी, अफ्रीकन, चीनी और भारतीय सभी देशों के गे स्त्री पुरुष शामिल थे। मुझे तो ऐसा लगता है टॉमस यहाँ पहले भी आ चुका है, कर्ण बोला। ऐश, मेरा तो यहाँ दम घुट रहा है, लगता है हम किसी दूसरे ही लोक में आ पहुँचे हैं। कर्ण ने घबराते हुए कहा। कर्ण देख देख, वो मोटी मुझे लगातार निहार रही है, मुझे डर लग रहा है। ऐश ने डरते हुए कहा, निहार रही नहीं, निहार रहा है। उसकी दाढ़ी देख, उसके हाथ देखें, एक झापड़ मारा तो वो दूसरी तरफ मुड़ जाएगा। उसकी मोटी मोटी टांगें तो देख, गुलाबी टाइट्स में कैसी भद्दी लग रही हैं। और लाल और नीली स्कर्ट वाली की तो नजरें मुझ पर आधे घंटे से टिकी हैं। हे प्रभु, कहाँ फंसा दिया इस टॉमस ने? कोई आदमी आंख मारता है और कोई चुंबन फेंकता है, कोई इशारों में बुलाता है। सभी की नजरें हम ही पर टिकी हैं, मानो जैसे हम अजायब घर से भागकर आए हों। ऐश, ओए तैयार हो जा, वो तेरी ओर ही आ रहा है। लगता है तुझ पर उसका दिल सी, जस्सी ने कहा। Hi, I am Robert, would you like a drink? उसने मटकते मटकते हाथ आगे बढ़ाते हुए कहा। उत्तर की प्रतीक्षा किए बगैर ही रॉबर्ट ने चारों के लिए ड्रिंक ऑर्डर कर दी। एक नहीं, दो नहीं, बार बार ड्रिंक ऑर्डर करता गया। बार बार वो ऐश के करीब आने की कोशिश करता रहा। आखिर में डांस के लिए रॉबर्ट ने ऐश की ओर अपना हाथ बढ़ा ही डाला। रॉबर्ट उस पर पैसा लुटाए जा रहा था और वो नर्वस होता जा रहा था। यहाँ तक कि रॉबर्ट ने काउंटर पर कह दिया था, इन्हें जो कुछ भी चाहिए दे देना और पैसा उसके अकाउंट में डाल देना। रात का एक बज चुका था। जस्सी, मेरा तो दम घुट रहा है, चलो घर चलते हैं, ऐश ने कहा। Night is still young, why don't you come to my place for a drink? Robert ने खुशी से उन्हें आमंत्रित करते हुए, अब तक तो चारों रॉबर्ट की इतनी शराब पी चुके थे कि मना करने की गुंजाइश ही नहीं रही थी। ऐश मन ही मन दुखी हो रहा था। टॉमस ने बिना किसी से पूछे झट से हाँ कर दी। क्लब से निकलते निकलते उन्हें करीब दो बज चुके थे। क्लब से बाहर निकलते ही रॉबर्ट की लेटेस्ट रजिस्ट्रेशन की काली लिमोजिन शोफर के साथ खड़ी थी। ये देखते ही चारों के मुंह खुले के खुले रह गए। जस्सी के मुंह से निकला वाओ। चारों चुपचाप गाड़ी में बैठ गए। लिमोजिन हवा में ऐसे भाग रही थी मानो सारथी रथ को खींचे लिए जा रहे हों। जैसे ही लिमोजिन रॉबर्ट के पेंट हाउस के सामने रुकी, सबकी आंखें चकाचौंध हो गईं। रॉबर्ट ने पेंट हाउस बड़े साज और सलीके से सजाया था। हर कमरा अपनी सजावट की व्याख्या कर रहा था। छत पर हरा भरा बागीचा, तारों की छांव में हल्के हल्के रंग बिरंगे फूलों की महक वातावरण को महका रही थी। धीमे धीमे चांदनी पत्तों की ओट से झांक रही थी। सब कुछ होते हुए भी एक अजीब सी शून्यता थी वहां पर, एक खाली खोखलापन। इतना भव्य पेंट हाउस उन्होंने जीवन में पहली बार देखा था। रॉबर्ट की नजरें निरंतर ऐश पर टिकी थी। वो मानो अंदर के अंदर और बाहर के बाहर सांस लिए बैठा हो। आखिर रॉबर्ट ने ऐश से कह ही दिया, ऐश क्यों ना हम दोनों मिलकर रहें, मैं तुम्हें बहुत खुश रखूंगा। यह सुनकर ऐश का सिर चकराने लगा। कभी वो बाथरूम जाता तो कभी जस्सी से बातें करने लगता। इस वक्त ऐश पिंजरे में कैद पंछी की तरह उड़ जाना चाहता था। रॉबर्ट गिड़गिड़ाए जा रहा था, प्लीज ऐश, केवल एक रात। ऐश पर रॉबर्ट की याचना का कोई प्रभाव नहीं पड़ा। कर्ण और जस्सी ने रॉबर्ट को समझाने का बहुत प्रयास किया। टॉमस ने दिलासा देते हुए कहा, चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। क्या ठीक हो जाएगा? रॉबर्ट अच्छा आदमी है, शायद अधिक पीली है। टॉमस ने रॉबर्ट की पैरवी में कहा, अगर तुझे हमदर्दी है तो तू ही बिता ले रात इस नामर्द के साथ। कर्ण क्रोध में बोला, लेकिन उसे तो ऐश चाहिए। टॉमस बोला, सब तेरा ही कसूर है, तूने ही डाला है इस मुसीबत में, तू ही निकाल इसका हल। बाय the way, तू क्यों नहीं रह जाता रॉबर्ट के पास? ठीक है, अगर तुम कहते हो तो मैं ही, नो प्रॉब्लम। इतना सुनते ही सबके होश उड़ गए। उनकी सोच से बाहर था। सोचने लगे, क्या वे सचमुच टॉमस को जानते हैं? सबने ताली बजाते हुए कहा, मान गए टॉमस, बड़ी चतुराई से छिपाया ये राज तुमने हम सबसे। कर्ण ने भी कहा, तुमने क्या सोचा था, अगर बता देते तो हम तुम्हारे दोस्त ना रहते? यार हमने तो नर्सरी स्कूल से अब तक का सफ़र इकट्ठे तय किया है। अब ये लुका छिपी शोभा नहीं देती मेरे दोस्त, दिल रोता है तुम्हारे लिए। मैं तो नृत्य शो में कुछ घंटे मुखौटा चढ़ाकर दुखी हो जाता हूँ और तू इतने वर्ष से कब तक जिएगा दोहरा जीवन? उगल डाल जो तेरे मन में है। ऐश ने उसे बड़े प्यार से समझाते हुए कहा। ये सुनते ही सबकी आंखें भर आई। हमदर्दी के दो शब्द सुनते ही टॉमस रोते रोते कपड़ों की तह की भांति खुलता गया। बोला, बचपन से एक अजीब सी भावनाओं से जूझता रहा। गुड़ियों से खेलना, छिप छिप कर बहन के मेकअप और कपड़ों को देखना, छूना और सूंघना एक आदत सी बन गई थी। पहले तो विपरीत लिंग के प्रति जिज्ञासा होना स्वाभाविक सा लगा। जैसे जैसे उम्र बढ़ती गई, मैं लड़कों की ओर आकर्षित होने लगा। यूनिवर्सिटी से भी गर्लफ्रेंड को कभी घर नहीं लाया। घर वालों को चिंता होने लगी। लड़कियां मेरी ओर आकर्षित होती और मैं लड़कों की ओर। क्या करता, बेबस था। कभी गुस्सा आता तो जीजस से लड़ने लगता। माँ बाप को लगा शायद परवरिश में कोई कमी रह गई है। आप समझते होंगे अंग्रेज हूँ, घर वालों ने सरलता से स्वीकार कर लिया होगा। नहीं, ऐसा नहीं है। अंग्रेज़ों की भी अपनी मान्यताएं हैं, सीमाएं हैं, संस्कार हैं। इन्हीं संस्कारों के कारण कभी किसी से पूछने का साहस नहीं बटोर सका। घर वाले मेरी इस स्थिति को अनदेखी अनसुनी करते रहे। मैं अपनी व्यथा समेटे कुकून में घुसता गया। नौकरी मिलते ही अपना फ्लैट लेने की ठान ली। माँ बाप अप्रत्यक्ष रूप से गर्लफ्रेंड को घर लाने का संकेत देते रहे। पर्दाफाश तब हुआ जब मैं अपनी बहन के बॉयफ्रेंड की ओर आकर्षित होने लगा। मेरी पीड़ा असहनीय हो चुकी थी। दर्द बढ़ता जा रहा था। सब मैंने सोच लिया था, आज के बाद मेरी ओर जो भी लड़की आकर्षित होगी मैं उसके सामने शादी का प्रस्ताव रख दूंगा। ऐसा ही हुआ। छः महीने पहले एमिली उसका शिकार बनी, यूं कहो बलि चढ़ी, जिसे मैंने वैवाहिक सुख से वंचित रखा। इंसान हूँ, गलती हो गई। अब दोहरा जीवन और नहीं जी सकता। दोष भावना की गुठली अभी तो गले में अटकी ही है। एमिली जानती है क्या?
कर्ण ने पूछा। उसे शक तो है, सामना करने से डरती है। अच्छा किया तुमने मन का बोझ हल्का कर लिया, तीनों ने एक ही स्वर में कहा। जस्सी ने मन ही मन में प्रण किया कि आगे से कभी भी लड़कियों जैसी हरकत नहीं करेगा। अब रॉबर्ट के साथ रात बिताने की समस्या तो हल हो गई। अब ये जुगाड़ लगानी थी कि रॉबर्ट के सिर से ऐश का बुखार कैसे उतारा जाए। चारों ने रॉबर्ट को धुत करने की ठान ली। जब नशे में धुत रॉबर्ट को विश्वास हो गया कि आज ऐश ही उसके साथ रहने वाला है, ऐश ने रॉबर्ट को कपड़े बदलने को कहा। जैसे ही रॉबर्ट बाथरूम में गया तो बिस्तर पर टॉमस के ने ऐश का स्थान ले लिया। अब समस्या थी कि तीनों को एमिली का सामना करना था। घर में पहुंचते ही एमिली ने पूछा, टॉमस कहाँ है? वो रॉबर्ट के साथ है, सुबह आएगा, तीनों ने दबे स्वर में कहा। एमिली बड़बड़ाए, I knew it. सुबह होने को थी। तीनों अपने अपने घर चले गए। एमिली की रात भारी गुजरी। सुबह टॉमस चिंतित था। एक सप्ताह पश्चात नाश्ते की मेज पर टॉमस के लिए एक पत्र पड़ा था। इसने ही टॉमस, मैं तुम्हारा दर्द समझती हूँ। आज तुम्हें मैं इस अनचाहे बंधन में बंधे शादी रूपी पिंजरे से आज़ाद करती हूँ। मैं चाहती हूँ कि आप अपने जीवन की वास्तविकता से आगे बढ़ें तथा खुश रहें। शुभकामनाओं सहित तुम्हारी दोस्त एमिली। टॉमस ने भारमुक्त होकर राहत की सांस ली और अपना सामान बांधना आरंभ कर दिया। यदि आपको Aruna sabbarwal की यह कहानी क्लब क्रॉलिंग अच्छी लगी हो तो कृपया चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।